Back to Progress Pioneer. आज Adobe Photoshop के सेकंड वीक का सेकंड lecture है। आज के lecture में हम लोग देखेंगे कि पैटर्न्स क्या होते हैं, Pattern टूल को इस्तेमाल करना सीखेंगे, Pattern Fill किस तरह करते हैं ये देखेंगे, एक Pattern को कैसे क्रिएट किया जा सकता है ये देखेंगे। इसके अलावा हम लोग देखेंगे Layer Mask क्या होती है और कैसे इस्तेमाल किया जा सकता है। उसके अलावा हम लोग देखेंगे Clipping Mask क्या है। तो चलें शुरू करते हैं। तो बेसिकली पैटर्न्स क्या होते हैं? Pattern आप लोगों ने अक्सर टाइल्स में देखा होगा कि एक ही तरह का डिज़ाइन बार बार रिपीट हो रहा होता है। तो ये जो रिपीटेशन ऑफ सेम डिज़ाइन है इसे पैटर्न्स कहते हैं। तो यहाँ पे अगर आप लोग देखें तो यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा पैटर्न्स नज़र आ रहे होंगे, टाइल्स के डिफरेंट तरह के पैटर्न्स नज़र आ रहे होंगे। तो ये पैटर्न्स हम लोग बनाते कैसे हैं और इस्तेमाल किस तरह करते हैं, तो हम लोग फ़ोटोशॉप ओपन करते हैं तो देखते हैं। तो ये हमारे पास फ़ोटोशॉप का वर्क एरिया है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं कि पैटर्न्स क्या होते हैं। तो अगर हम लोग यहाँ पे आएँ, हमारे पास यहाँ से हम लोग विंडोज़ में आके यहाँ पे पैटर्न्स पे क्लिक करें तो ये हमारे पास साइड पे पैटर्न्स आ जाते हैं। इन पैटर्न्स में ऑलरेडी फ़ोटोशॉप सॉफ्टवेयर में हमें कुछ पैटर्न्स मिलते हैं। तो ये देखें यहाँ पे एक Pattern हम लोगों ने ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है। तो इसे अप्लाई किस तरह करते हैं, हम लोग सिंपली न्यू लेयर लेते हैं, प्रीवियस लेयर को बंद कर देते हैं। तो क्या है कि हम लोग फ़ोटोशॉप से यहाँ से Pattern एक सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद यहाँ से क्लोन टूल पे राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा Pattern स्टैम्प टूल। तो यहाँ से आके हम लोग इस टूल का साइज़, ब्रश का साइज़ बड़ा कर देंगे और यहाँ से इस तरह हम लोग इसे ड्रा कर सकते हैं। एक तरीक़ाकार ये है Pattern को फिल करने का। उसके अलावा एक ये तरीक़ाकार, एक तरीक़ाकार क्या है कि हम लोग न्यू लेयर लेते हैं, यहाँ से आते हैं, यहाँ से आके एडिट में आके फिल का ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ से हम लोग Pattern सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से Pattern को हम लोग सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से जिस Pattern को हम लोग अप्लाई करना चाहते हैं, हम लोग let's suppose grass का Pattern अप्लाई करना चाहते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से इसे ओके करेंगे तो ये देखें ग्रास का Pattern अप्लाई हो गया। अब एक और तरीका है Pattern अप्लाई करने का। यहाँ से सिंपली आप लोग आए, यहाँ पे लेयर्स पैनल में आके यहाँ पे थर्ड लास्ट, अगर आप लोगों के फोर्थ लास्ट ऑप्शन है, ये एडजस्टमेंट का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करें। एडजस्टमेंट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखें थर्ड नंबर पे पैटर्न्स लिखा हुआ आ रहा है, तो यहाँ पे क्लिक करें। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ से आप लोगों ने Pattern, जिस भी Pattern को अप्लाई करना है उस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद उसके बाद यहाँ से देखें ये अप्लाई हो गया। अब इसके बाद आप इससे रिसाइज़ कर सकते हैं। इसे मैं ये सेलेक्ट करता हूँ तो ये देखें, ये अगर मैं इसे स्केल कम कर रहा हूँ तो ये देखें Pattern स्मॉल टू स्मॉल होता जा रहा है, छोटे से छोटा होता जा रहा है। और अगर इसे मैं स्केल अप करता हूँ तो ये देखें जूम होता जा रहा है। ठीक है, पैटर्न्स कम होते जाते हैं। तो आपको ज़्यादा समझ आएगी अगर हम लोग अपना Pattern बनाएंगे। तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं, हम लोग सिंपली एक न्यू लेयर लेते हैं जिसका साइज़ 50 पिक्सल बाय 50 पिक्सल होगा। ये डिपेंड करता है जब आप Pattern बना रहे होते हैं उस वक्त आपने डिसाइड करना होता है आपके Pattern का साइज़ क्या होगा, स्मॉल अमाउंट ऑफ डिज़ाइन, ठीक है। हम लोगों ने यहाँ पे एक डिज़ाइन बनाना है, हम लोगों ने यहाँ पे ये 50 पिक्सल बाय 50 पिक्सल का एक डिज़ाइन बना लिया, कैनवस बना लिया। अब इस कैनवस में हम लोग यहाँ पे सिंपली सिलेक्शन टूल लेते हैं। सिलेक्शन टूल लेने के बाद यहाँ से हम लोग शिफ्ट प्रेस करके ये स्केयर एक बना लेते हैं। ये स्केयर बनाने के बाद यहाँ से हम लोग सिंपली ब्रश टूल में आएंगे। ब्रश टूल में हम लोग कोई सा भी कलर कर सकते हैं, तो हम लोग यहाँ से स्काई, स्काई ब्लू कलर कर लेते हैं, इसे ओके करते हैं। यहाँ पे हम लोग ब्रश टूल लेंगे या न्यू लेयर लेके ब्रश टूल से हम लोग इसे रिसाइज कर लेंगे। ये काफ़ी ज़्यादा बड़ा ब्रश है, यहाँ से आके हम लोग इसे इस साइज़ का कर लेंगे। तो ये हम लोगों ने यहाँ से इसे फिल कर लिया, ये फिल हो गया। इसके बाद हम लोगों ने कंट्रोल डी करना है। कंट्रोल डी करने के बाद कंट्रोल टी करेंगे हम लोग, इसे हम लोग इस तरह कुछ कर लेंगे। इसके बाद इसे हम लोग रीसाइज कर लेंगे। रीसाइज करने के बाद हमारे पास यहाँ पे ये हमने ओके किए। ओके करने के बाद हम लोग बैकग्राउंड डिसेबल कर देते हैं, हाइड कर देते हैं। यहाँ से आके हम लोग एडिट पे क्लिक करेंगे। एडिट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे डिफाइन Pattern पे क्लिक कर दिया। डिफाइन Pattern पे जब हम लोगों ने क्लिक किया, यहाँ पे Pattern का नाम बताएंगे, इसे हम लोग Pattern वन ही कहते हैं। अब ये हमारे पास एक Pattern बन गया। अब सिंपली क्या है, हम लोग यहाँ पे आएंगे, यहाँ पे एडजस्टमेंट पे क्लिक करेंगे, ये Pattern के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ से हम लोगों ने जो Pattern डिफाइन किया इस पर क्लिक करेंगे। तो ये देखें यहाँ से हम लोग, ये देखिए यहाँ से हम लोगों ने जब Pattern पे क्लिक किया तो ये देखिए हमारे पास ये Pattern बन गया। इसे मैं स्केल अप करता हूँ तो ये देखें थोड़ा सा जूम आउट हो रहा है, तो ये देखें जो हम लोगों ने वहाँ पे डिज़ाइन बनाया था ये एज it is वही डिज़ाइन बना, ठीक है। तो आप लोगों ने 200 बाई 200 पिक्सल का कैनवस बनाना है और उसके बाद ये डिज़ाइन बनाना है। तो इस तरह आप काफ़ी ज़्यादा पैटर्न्स बना सकते हैं। ये सारे पैटर्न्स इसी तरह बने हुए हैं कि आपने एक डिज़ाइन बनाना है उसके बाद पैटर्न्स बना सकते हैं। तो हम लोगों ने देख लिया पैटर्न्स क्या होते हैं, पैटर्न्स कैसे इस्तेमाल करते हैं और पैटर्न्स कैसे बनाते हैं। ये तीन चीज़ें तो हो गई। इसके बाद हम लोग आगे देखते हैं कि Layer Mask, Layer Mask को हम लोग समझने के लिए हम लोग यहाँ पे एक पिक्चर ले आते हैं। पिक्चर लाने के लिए हम लोग सिंपली यहाँ से ये पिक्चर ले आते हैं। ये पिक्चर हम लोग ले आए। इस पिक्चर को हम लोगों ने इसकी कॉपी बना ली कंट्रोल जे करके। अब ये देखें, आपको इस कॉन्सेप्ट को समझाने के लिए कि यहाँ पे मैं चाहता हूँ सिर्फ मेरे पास ये हिस्सा आए, तो मैं सिंपली लासो टूल से आता हूँ। लासो टूल से यहाँ से मैं एक रफी सिलेक्शन करता हूँ इस फेस की। इस फेस की मैं यहाँ से एक रफी मैंने सिलेक्शन की है और इस ये सिलेक्शन होगी। इसके बाद ये देखिए यहाँ पे एक सिंबल है Masking का, तो इस Masking के सिंबल पे मैं जब क्लिक करता हूँ यहाँ पे लिखा हुआ आ रहा है ऐड Masking, इस पर क्लिक करता हूँ तो ये देखें तो ये देखें हमारे पास यहाँ पे ये कट हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे देखें ये एक हमारे पास मास्क बन गया। तो Masking का फ़ायदा हमें क्या होता है कि अगर हम लोग किसी चीज़ को सिलेक्शन करना चाह रहे हैं और अपनी मर्ज़ी से करना चाह रहे हैं, तो हम लोग चाहते हैं कि ओरिजिनल फाइल भी डिलीट ना हो और हमारी मर्ज़ी की सिलेक्शन सिर्फ हमें नज़र आए, तो उसके लिए हम लोग सिलेक्शन और Masking टूल इस्तेमाल करते हैं। तो अब इसका बेसिकली हम लोग इस्तेमाल देखते हैं। यहाँ पे हम लोग यहाँ से इसे ब्रश टूल लेते हैं। ब्रश टूल लेने के बाद यहाँ पे एक बड़ा इंटरेस्टिंग सा हम लोग काम करते हैं। ब्रश टूल को थोड़ा सा रिसाइज करते हैं और यहाँ से देखिए इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ से मैं इसे ब्लैक कर देता हूँ, फोरग्राउंड कलर को, फोरग्राउंड कलर को ब्लैक किया और ये देखें मैं इसे आसानी से रिमूव कर पा रहा हूँ, ठीक है। तो बेसिकली Masking बहुत सी जगहों पे काम आती है, उनमें से एक ये भी चीज़ है, ठीक है। अब तो ये हो गया Masking का कॉन्सेप्ट। अब एक होता है Clipping Mask का कॉन्सेप्ट। Clipping Mask का कॉन्सेप्ट कहाँ पे हमें ज़रूरत पड़ती है? ये मेरे पास पूरी पिक्चर है और मैं चाहता हूँ कि रेक्टेंगल में सिर्फ पिक्चर है, तो उसके लिए क्या है कि हम लोग सबसे पहले यहाँ से न्यू लेयर लेंगे। न्यू लेयर लेने के बाद यहाँ से मार्क रेक्टेंगल मार्केट टूल लेंगे। उसके बाद जैसे हमें सिलेक्शन चाहिए हम लोग सिलेक्शन ले लेंगे। ये मैंने सिलेक्शन ले ली। इसके बाद मैं ब्रश टूल में आऊँगा। ब्रश टूल में आने के बाद हम लोग यहाँ से इसे फिल कर लेते हैं। किसी भी कलर से आप फिल कर सकते हैं। तो मैं सिंपली यहाँ पे ब्लैक कलर से फिल कर लेता हूँ। इसका ब्रश का साइज़ हम लोग बड़ा कर लेते हैं। तो ये मैंने फिल कर लिया। उसके बाद कंट्रोल डी करूँगा तो ये डीसलेक्ट हो जाएगा। इसके बाद मैं यहाँ पे इसकी एक कॉपी लूँगा, डुप्लीकेट लेयर ओके किया। उसके बाद यहाँ पे सबसे ऊपर लेके आऊँगा, एनेबल करूँगा तो ये देखिए ये पिक्चर हमारे पास आ गई। तो हम लोग क्या करेंगे, मूव टूल से इसे एडजस्ट करेंगे। उसके बाद क्या है, हम लोगों ने सिर्फ इस फ्रेम में, ये फ्रेम जितना है इतने फ्रेम में हम लोगों ने ये पिक्चर दिखानी है। तो इस पर हम लोग राइट क्लिक करेंगे। राइट क्लिक करने के बाद इस पर अगर हम लोग नीचे आएंगे तो ये देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है Create Clipping Mask। इस पर क्लिक किया हम लोगों ने तो देखें सिर्फ उतनी पिक्चर नज़र आ रही है जितना ये हमारे पास बैकग्राउंड में सिलेक्शन थी। तो ये देखें मैं इस पिक्चर को मूव भी कर सकता हूँ बाआसान। इसी तरह अगर हम लोगों ने एक सर्कल में पिक्चर लेनी है, आप लोगों ने अक्सर देखा होगा सर्कल में ये पिक्चर्स होती हैं, तो ये मैंने फिल किया यहाँ पे, न्यू लेयर ली, न्यू लेयर लेने के बाद मैंने इसे फिल कर दिया यहाँ पे इस तरह। उसके बाद कंट्रोल डी किया, एक नई पिक्चर ली, यहाँ पे आके सबसे ऊपर रखी, इसे विजिबल किया और उसे मैंने यहाँ पे मूव टूल से यहाँ पे लेके आके यहाँ पे राइट क्लिक किया और हम लोग यहाँ से जैसे कन्वर्ट Create Clipping Mask पे क्लिक करेंगे तो ये देखें ये क्लिप हो गया। अब इसी तरह इसे हम लोग कंट्रोल टी करेंगे, इस लेयर पे क्लिक करके फिर कंट्रोल टी किया हम लोगों ने, इस लेयर पे नहीं, इस लेयर पे क्लिक करके हम लोगों ने कंट्रोल टी किया और हम लोग इसे शिफ्ट प्रेस करके इक्वली रिसाइज करेंगे और ये देखें हमारे पास ये इस तरह आ गई। तो Clipping Mask और मास्क, Layer Mask हम लोग बहुत सी जगहों पे इस्तेमाल करते हैं। एडवांस क्लासेस में हम लोग ये बताएंगे आपको। आज के लिए इतना ही, इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में मुलाकात होगी।